Hey guys what's up, कैसे हैं आप सब लोग? My name is arvind arora और आप मुझे देख रहे हैं madeejee chemistry channel पे। सो, चलिए गाइस लेक्चर नंबर सेवन शुरू करते हैं। लेक्चर नंबर सिक्स तक electrochemistry में हम लोग electrolytic cell के लिए फैराडे का फर्स्ट लॉ पढ़ चुके थे और उसमें हम लोगों ने क्या किया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन के थ्रू एक फॉर्मूला निकाला था जिससे हम लोग न्यूमेरिकल में कैलकुलेशन करेंगे। सो, वो फॉर्मूले कौन से थे पहले तो हम लोग ये समझ लें। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमने क्या किया था, वहां पर नंबर ऑफ मोल्स निकालने का फॉर्मूला सीखा था। आप लोग देखिए फॉर्मूला वेट का था, लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि आप ये वाला फॉर्मूला याद रखें क्योंकि इसी को हम लोग इस्तेमाल करके न्यूमेरिकल करने वाले हैं। मोल्स निकालने का फॉर्मूला क्या था, that is current into time divided by क्या करना था आपको नाइन सिक्स फाइव डबल जीरो, ठीक है, इंटू क्या करना था आपको एन फैक्टर। ये सिंपल सा फॉर्मूला था, आप सब लोगों को याद होगा, ठीक है। सो फाइनली ये एक फॉर्मूला था जो आप लोगों ने हमने वहां पर ड्राइव किया था और इसको हम लोगों को न्यूमेरिकल पोर्शन में इस्तेमाल करना है। अब जब आपको मोल्स बताओ तो आप किसी भी मेटल के लिए क्या निकाल सकते हो, उसका वेट कैसे निकालना है, that is moles into molar mass, बहुत ही आसान है। और अगर आपको गैस के केस में आपको मोल्स पता हो, सवाल ये है कि गैस के केस में मोल का मतलब क्या है, ये यही है। अगर आपका प्रोडक्ट गैस हुआ तब भी आपको अगर मोल पता लग जाए, और मोल निकालने का तरीका यही है, that is current into time divide by nine six five double zero into N factor, इसी से निकालना है। तब आपको गैस के केस में अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स मालूम हो और अगर आपको वॉल्यूम निकालना हो एट एस, एट एसटीपी, तो आपको कैसे निकालना है, that is very simple, moles of gas into twenty two point four, ये लीटर में आपको आंसर देगा। आप लोगों को पता होना चाहिए कि किसी भी गैस के लिए एक मोल अगर गैस आपके पास, तो एसटीपी पर उसका वॉल्यूम कितना होता है, बाईस हजार चार सौ एमएल या फिर ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर होता है, ठीक है। सो फाइनली आप इस तरह से आप वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकते हो किसी भी गैस के लिए। सो, अगर इसके अलावा कोई टेम्परेचर प्रेशर पे अगर आपको क्या करना हो, मोल्स की कैलकुलेशन करनी हो, तो आप पीवी इक्वल्स टू एनआरटी का इस्तेमाल कर सकते हो। किसका, पीवी इक्वल्स टू एनआरटी। मैं इनका इस्तेमाल करके आपको दिखाऊंगा न्यूमेरिकल में, so don't worry about it, ठीक है। सो फाइनली अगर आपको यहां पे वॉल्यूम निकालना है किसी भी गैस के लिए तो क्या करना पड़ेगा, एनआरटी बाई पी। तो ये फॉर्मूले थे बहुत सिंपल सिंपल से जो आप लोगों को ध्यान रखने हैं, दिस इज वेरी इजी। और उसके अलावा एक और चीज मैंने आपको ड्राइव कराई थी कि यहां पर जो नंबर ऑफ मोल्स हैं वो एन फैक्टर के एंटी प्रोपोर्शनल है, और उसके अकॉर्डिंग हमने क्या लिखा था, the moles of cathode to the moles of anode which is equal to the N factor of anode to the N factor of cathode, ये आप लोगों को मालूम होगा। सो फाइनली ये फॉर्मूलों का इस्तेमाल करके हम लोग न्यूमेरिकल पोर्शन करने वाले हैं। सो न्यूमेरिकल करने से पहले मैं सोच रहा हूं ऐसा कि मैं आप लोगों को पहले क्या करूं, फैराडे का सेकंड लॉ भी करवा दूं, और उसके साथ साथ कमेंट सेक्शन में कुछ एक डाउट्स थे, तो आज के वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, फैराडे का सेकंड लॉ और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में कुछ डाउट है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को लेके, वो हम लोग कवर अप करेंगे। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा इंफॉर्मेशन। सो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले खुशखबरी देता हूं आप लोगों को।
अभी फाइनली मैं अनअकैडमी पर एक वेरीफाइड एजुकेटर हूं और मेरे सारे video lectures free of cost आप अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे भी देख सकते हैं। वहां पर you know notes oriented videos आप लोगों को मिल जाएंगे। You know कई बच्चे मुझसे पूछते रहते हैं कि सर कितने वीडियोस अपलोड होंगे दिन में, तो देखिए एक मॉर्निंग और एक इवनिंग में वीडियो अपलोड होगा, हाफ एन आवर का होगा। लेकिन उसके अलावा अगर आपके पास पूरे दिन में टाइम बचा है तो आप अनअकैडमी के बहुत सारे मेरे लेक्चर्स हैं जो कि ऑलरेडी अपलोडेड हैं, इलेवेंथ के भी और ट्वेल्थ के भी, जिनके वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, जिसको क्लिक करके आप पूरे दिन में अपने और चैप्टर्स भी शुरू कर सकते हैं। सो दोनों प्लेटफॉर्म का फायदा उठाइए, आपका कोर्स भी जल्दी होगा और आपको समझ में भी जल्दी आएगा। जैसे कि वहां पर केमिकल बॉन्डिंग हो चुका है, स्टेट्स ऑफ मैटर हो चुका है, you know यहां फिजिकल क्लासेस लो, वहां पे भी चैप्टर को खत्म कर सकते हो। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार जाकर क्लिक करिए और अनअकैडमी ऐप पर वो वीडियोस आप जरूर देखिए, आपको फायदा ही होगा। सो, चलिए गाइस, आज हम लोग क्या करने वाले हैं। फाइनली मैंने आपको कहा कि फैराडे का सेकंड लॉ, तो लिखिए मेरे साथ Faraday second law, Faraday second law. Second law देखिए हम लोग क्या कहता है, फिर उसको हम लोग क्या करने वाले हैं यहां पर मैं आपको समझाऊंगा भी और वो कैसे आया वो भी बताऊंगा, ठीक है। तो बड़े ध्यान से देखिए फेराडे का सेकंड लॉ क्या कहता है। वो ये कहता है कि अगर आपने दो सेल सीरीज में लगा दिए, suppose we have two cells, ये पहला सेल लिया मैंने, बड़े ध्यान से उसको देखिएगा, बहुत ही आसान है। ये फर्स्ट electrolytic cell है, ये सेकंड electrolytic cell है। यहां पर कंटेनर रख दिए मैंने दो, और यहां पर क्या किया, सपोज ये इसका इलेक्ट्रोड हो गया, ठीक है, ये यहां पर मैंने दो इलेक्ट्रोड्स लगा दिए, यहां पर भी मैं यहां क्या कर रहा हूं, दो इलेक्ट्रोड्स यहां पर प्लेस कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। और दोनों सेल्स को मैं चाहता हूं कि मैं सीरीज में लगा दूं। अब सीरीज में लगाने का तरीका क्या है, बहुत आसान है, इसको इससे जोड़ दीजिए और इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दीजिए। तो मैं इस लाइन को हटा रहा हूं एक बार, ठीक है। सो फाइनली यहां पर एक बैटरी से इसको कनेक्ट कर दीजिए, ये देखिए फाइनली ये हो गया ये सीरीज कनेक्शन। तो यहां पर सपोज ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है और फाइनली ये सीरीज कनेक्शन हुआ, ठीक है। इस तरह से अगर आप कनेक्ट करते हो तो दो यहां पर electrolytic cell सीरीज कनेक्शन में चले जाएंगे, ये सीरीज कनेक्टेड है, ठीक है। अब वो इन्हीं सेल्स के लिए अपना सेकंड लॉ देता था, बड़े ध्यान से समझेगा। अगर दो सेल सीरीज में कनेक्टेड हैं और आपको सबको पता है अगर दो सेल सीरीज में कनेक्टेड है तो सीरीज के लिए क्या होता है, करंट का वैल्यू सेम होता है, current I same, we all know, ठीक है। दोनों सेल में जो करंट जाने वाली है बेसिकली वो उसका वैल्यू क्या होगा, सेम, सबको समझ में आ गया। और करंट टाइम भी सेम ही होगा, क्योंकि अगर आप यहां पर वॉच लगाते हैं और टाइम शुरू करते हैं कि भैया कितने टाइम के लिए आपने करंट फ्लो करवाया, तो करंट, करंट के स्पेसिफिकली करंट भी सेम है तो ऑब्वियसली टाइम भी सेम ही होगा। कितने टाइम के लिए दोनों सेल में करंट फ्लो हो रहा है तो टाइम भी सेम होगा। तो कहता है कि अगर दो सेल्स सीरीज में लगे हों तो ऑब्वियसली उसमें करंट सेम होगा। तो उस केस में वो ये कह रहा है कि यहां पर दोनों सेल में जो मिलने वाले प्रोडक्ट हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि यहां पर प्रोडक्ट मिल रहा है जो ए, यहां पर प्रोडक्ट मिल रहा है बी, यहां पर प्रोडक्ट मिल रहा है सी, यहां पर प्रोडक्ट मिल रहा है डी। ध्यान से समझिएगा, वो तो हमें चेक करना पड़ेगा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हिसाब से कि हमारे को कैथोड और एनोड पे क्या मिलने वाला है। सबको समझ में आ गया? बाय द वे यहां कैथोड और एनोड कौन है जरा चेक करो। ये हमारा पॉजिटिव टर्मिनल, तो इसका मतलब इसे इस सेल के लिए क्या कहेंगे, एनोड। पर ध्यान से चेक कीजिएगा, तो ऑब्वियसली ये क्या हो गया उसके लिए, कैथोड। जरा समझें इस चीज को, ये कैथोड हुआ, सबको समझ में आ गया। ये नेगेटिव टर्मिनल है, जरा ध्यान से इसको देखिए, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैथोड। सबको समझ में आ गया? तो इस वाले टर्मिनल को क्या बोलेंगे, एनोड। अब ये सीरीज कनेक्शन है, सबको समझ में आ गया। सो ये कहता है मान लीजिए कि यहां पर इसके कैथोड पे ए प्रोडक्ट, इसके एनोड पे बी प्रोडक्ट, इसके कैथोड पे सी प्रोडक्ट और इसके एनोड पे डी प्रोडक्ट, टोटल चार प्रोडक्ट मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर ये वो ये बात बोलता है कि weight of A, ratio of weight of B, ratio of weight of C and ratio of weight of D, ये जो चारों प्रोडक्ट का रेशो है वो किसके इक्वल होगा, इनके इक्विवेलेंट मासेस के रेशो के इक्वल होगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको प्रूव भी करूंगा, ठीक है। So equivalent mass of A, ratio equivalent mass of B, ratio equivalent mass of C and ratio equivalent mass of D. Guys बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली बार में देख के अटपटा लगेगा लेकिन कुछ नहीं, और ये चीज मैं पहले भी बता चुका हूं, मैं आपको प्रूव करके दिखाऊंगा। मैं दोबारा बोलता हूं, देखिए अगर दो सेल आपने सीरीज में लगाए तो जो भी आपको प्रोडक्ट का वेट मिलेगा उनका रेशो उनके इक्विवेलेंट मासेस के रेशो के बराबर होगा। यही फैराडे का क्या है, सेकंड लॉ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहां से हम लोग क्लियरली कह सकते हैं कि इनका जो वेट है बेसिकली इनका रेशो उनके इक्विवेलेंट मासेस के रेशो के इक्वल होगा। अब सवाल है कि कैसे आया, तो उसको हम लोग प्रूव करते हैं, पर उससे पहले आप ये लॉ लिख लीजिए मेरे साथ, लिखिए, ठीक है। फॉर एनी सीरीज कनेक्शन, ठीक है, for any series connection, for any series connection of two और more than two cells, two और मोर देन टू सेल्स, ठीक है, मोर देन टू सेल्स, ध्यान से समझिएगा, टू और मोर देन टू सेल्स, ठीक है, the ratio of, the ratio of, the ratio of their, ठीक है, रिस्पेक्टिव, देयर रिस्पेक्टिव वेट्स, ठीक है, their respective weights at electrodes, ठीक है, एट इलेक्ट्रोड्स, ठीक है, is equals to, is equals to, equals to their equivalent mass, equivalent, मास रेशो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको ध्यान से लिख लीजिए। दोबारा बोलता हूं, अगर दो सेल आपने सीरीज में लगाए तो करंट की और टाइम की वैल्यू सेम होगी। उस केस में ये बोल रहा है कि इनके ऊपर जो भी आपको रिस्पेक्टिव वेट्स मिलेंगे उनका रेशो उनके इक्विवेलेंट मास के रेशो के इक्वल होगा। सबसे पहले मैं आपको कहूंगा कि ध्यान से इसको देखो क्या लिखा है, मैं प्रूव भी करके बताऊंगा आप लोगों को, टेंशन मत लो आप। पर मैं आपको सबसे पहले यह कहूंगा कि इसको ध्यान से देखो, इसका स्क्रीनशॉट लो और इसको अपनी कॉपी में फटाफट से लिखो, ठीक है, क्योंकि इसका हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इसको प्रूव करके देखेंगे कैसे आया, और ये बहुत आसान है। फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। सो, चलिए गाइस, अब हम क्या करने वाले हैं, फैराडे का जो सेकंड लॉ मैंने आपको बताया उसको मैं प्रूव करने वाला हूं। बड़े ध्यान से उसको देखिएगा और बहुत ईजी है, हालांकि मैं उसके बारे में पहले बता चुका हूं लेकिन फिर भी देखें और उसको प्रूव कैसे करेंगे वो ध्यान से समझेगा, फिर आप न्यूमेरिकल बड़े आसानी से कर पाएंगे। तो ध्यान से देखिए, यहां पर मैं प्रूव करने के लिए आपको एक क्वेश्चन लूंगा लाइव और साथ ही साथ फैराडे का सेकंड लॉ भी प्रूव करूंगा और उससे आपका एक, एक कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आएगी। कौन से कॉन्सेप्ट में? आपकी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आएगी कि एक्चुअल में इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो चलो फर्स्ट ऑफ ऑल तो उसने क्या कहा, उसने ये कहा कि दो अगर आपने electrolytic cell सीरीज में जोड़ दिए तो करंट और टाइम सेम होगा, मतलब चार्ज सेम फ्लो हो रहा है। तो वो ये कह रहा है सीरीज में जोड़ते ही जो भी वेट आपको मिलने वाला है ना उनके रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड पे उनका रेशो उनके किस चीज के इक्विवेलेंट मास के रेशो के इक्वल होगा, ये बात वो बोल रहा है। मान लो आपके पास टोटल दोनों सेल में मिला के दो ही प्रोडक्ट मिल रहे हैं, जो कि वो भी पॉसिबल है, कैसे आपको बताता हूं। अगर दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं तो दोनों के वेट का जो रेशो होगा वो उनके इक्विवेलेंट मास के रेशो के इक्वल होगा, ये चीज वो बोल पा रहा है, ठीक है। अब ये कैसे आया जरा उसको हम लोग एग्जांपल से लाइव समझते हैं, लेकिन आप लोग याद करो सबसे पहले तो इक्विवेलेंट मास निकालते कैसे बच्चों, इक्विवेलेंट मास निकालते हैं molar mass divided by N factor, ठीक है। अगेन एन फैक्टर इंपॉर्टेंट है, जाके एक बार एन फैक्टर की प्रैक्टिस जरूर कर लो, दोनों के लिए वीडियोस बना रखी हैं यूट्यूब पे, एक बार देख लो आपको क्लियर हो जाएगा। और अगर आपको पहले क्लियर है, थोड़ा भूल चुके हैं तो वो तो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पे इक्विवेलेंट मास निकालते हैं molar mass divided by N factor, ठीक है। आपको सब्सटेंस का एन फैक्टर मालूम होना चाहिए, वो आपको साथ साथ बताते जाऊंगा। अच्छा, अब चलते हैं हम लोग आगे। लेकिन एक और चीज थी, लास्ट टाइम पे फैराडे के फर्स्ट लॉ से हमने एक, आपने क्या किया था बेसिकली, एक वेट निकालने का फॉर्मूला निकाला था। वो क्या था याद करो, equivalent mass into current into time divided by क्या था, 96500। याद है आप लोगों को? यहां पर लिखा था molar mass divided by N factor और molar mass divided by N factor equivalent mass होता है, तो यहां पर चाहो तो ई भी लिख सकते हो। तो अब ये चीज आपको क्लियर होंगी। वैसे तो यहीं से दिखाई दे रहा है कि weight is directly proportional to equivalent mass, दिखाई भी दे रहा है, लेकिन फिर मैं आपको प्रूव करता हूं। देखो सपोज कि मैं यहां पे दो सेल लेता हूं जिनको मैं सीरीज में जोड़ देता हूं, ध्यान से इसको देखिएगा, ये दो सेल लिए। सबसे पहले सवाल तो मैं आप ही से पूछूंगा, ठीक है, और उसका जवाब आपको कैसे देना है बहुत सिंपल है, आराम से एक बार वीडियो को पॉज करके खुद से ही जवाब देना और फिर मेरे आंसर से चेक करना आप कितने सही हो कॉन्सेप्ट में, ठीक है, ध्यान से देखना। तो यहां पर क्या करते हैं ना, यहां पर अपन दो रोड लगा देते हैं, ये देखो ये फर्स्ट है और ये सेकंड रोड है। ईमानदारी से देखना, बहुत ध्यान से बच्चों, ध्यान से देखते रहो, सब समझ में आ जाएगा।
देखो यहां दो रोड लगा दी, दोनों को सीरीज में जोड़ना है तो जोड़ दो सीरीज में। ये लो, ये पहले सेल को और ये दूसरे सेल को सपोज इस तरह से मैंने जोड़ दिया, जुड़ गया। तो यहां पर पॉजिटिव साइन लगा देता हूं, यहां पर नेगेटिव साइन लगा देता हूं, ठीक है। सो फाइनली ये दो सेल हो गए। अब इन सेल में क्या करो ना, इन सेल में पहले हम लोग एक सॉल्यूशन भर देते हैं इस सेल में, क्योंकि पहले तो ये जानना है ना हम लोगों की इसमें बनेगा क्या, फिर हम प्रूव करेंगे इन्हें कितना बनेगा। तो उसके लिए लाइव एग्जांपल ले लेते हैं। सपोज इस सेल में मैंने भर दिया AgNO3, क्या भर दिया, AgNO3 aqueous, पानी में डाला और AgNO3 इसमें डाल दिया। और एक मजे की बात, मैं यहां पर क्या करता हूं, ये जो दोनों इलेक्ट्रोड है ना वही सिल्वर के लगा देता हूं, ठीक है, सिल्वर के लगा दिए। अब इस तरफ देखो, यहां पर मैंने सॉल्यूशन भरा, सपोज यहां पर CuSO4 का एक्वस सॉल्यूशन भर देते हैं, इसका एग्जांपल हालांकि मैंने लिया था, और साथ ही साथ मैं मान लेता हूं कि जो दोनों रोड हैं वो कॉपर की हैं। तो मेरा सवाल सबसे पहला यह है कि आप ये बताओ कि सेल वन और सेल टू के अंदर एक्चुअली बनेगा क्या। सवाल पूछ रहा हूं, बहुत ईमानदारी से जवाब दो। सो फाइनली यहां पर देखो दोनों सेल में करंट और टाइम सेम है, क्योंकि यहां पर बेसिकली ये सीरीज में जुड़े हुए हैं। सबसे पहले ढूंढो कि यहां बनेगा क्या, तो वो क्लियर कर देता हूं। इनके एनोड पे कुछ नहीं बनेगा, कैथोड पे आपको देखिए ये रिफाइनिंग प्रोसेस है, आप याद करो जब आप सेम रोड सेम मेटल की रोड लगा रहे हो, उसको उसी के सॉल्यूशन में डिप कर रहे हो, तो उसी का ऑक्सीडेशन होगा और उसी का रिडक्शन होगा। जिसको पता नहीं है मैं यहां पर फर्स्ट एग्जांपल करके दिखा देता हूं, सेकंड वाला तो मैंने लास्ट वीडियो में करवाया था, तो जरा चेक करो। जब आपको पहचानना हो कि एनोड पे क्या होगा और कैथोड पे क्या होगा, जरा उसको चेक करो। सबसे पहले तो नेगेटिव रोड है, तो इस सेल में ये है हमारे लिए कैथोड, इस चीज को समझें, कैथोड हमारा नेगेटिव टर्मिनल होता है, और फिर क्या हुआ, ये वाला पॉजिटिव, तो फाइनली ये क्या हो गया हमारे लिए एनोड। सबको क्लियर है? तो ये हमारे लिए एनोड हो गया, ये हमारे लिए कैथोड है। इसी केस में यहां पर पॉजिटिव, तो ये हमारे लिए क्या हो गया एनोड, मैं लिख देता हूं, और यहां पर ये नेगेटिव वाला, तो ये क्या हो गया हमारे लिए कैथोड। सबको समझ में आ गया एनोड कैथोड पे। सबसे पहले हम लोग AgNO3 first वाला, ये जो फर्स्ट सेल है और ये आपका सेकंड सेल है, फर्स्ट सेल में हम लोग बात कर लेते हैं क्या होगा। फर्स्ट में समझ में आ जाएगा तो सेकंड वाला तो मैंने करवा रखा है। फर्स्ट सेल में सबसे पहले हम लोग एनोड की तरफ बात करते हैं, तो इसके लिए क्या करना होता था आपको, सबसे पहले जानो कि एनोड की तरफ कौन कौन जाएगा। पहले सेलेक्टिव यहां पर सिलेक्शन करो कि एनोड की तरफ जाएगा कौन कौन, बाद में डिसीजन लेना। सबको समझ में आ गया? तो सिलेक्शन कर लेते हैं सबसे पहले। तो एनोड की तरफ देखो एनायन जाएगा, इसमें से एनायन कौन, NO3 minus है ना, साथ में क्योंकि एक्वस है तो पानी भी होगा, और अब आपने रोड भी ऐसी लगा रखी है जो कि एक्टिव होगी, तो यहां सिल्वर भी होगा। सबको समझ में आ गया? बेसिकली तीन लोग हैं जो कि यहां पर अपना ऑक्सीडेशन करवाना चाहेंगे, लेकिन ऑक्सीडेशन होगा किसका, जिसका एसआरपी सबसे कम होगा। लोएस्ट एसआरपी चेक करना है आपको। सबको समझ में आ गया? तो फाइनली जरा चेक करो लोएस्ट एसआरपी ये कितने नंबर पर आ रहा है। ये देखिए पानी आपको एनोड के केस में कितने नंबर वाला लेना है, 21 नंबर वाला। देखिए मैं क्लियर कर देता हूं, एक चीज और यहां पर मैं मेंशन कर देता हूं, जब भी मैं कैथोड टर्मिनल की बात करूं तो आपको पानी लेना है 7 नंबर वाला।
देखो ये शॉर्ट ट्रिक्स हैं, इस चीज को समझो। हालांकि मैं आपको इसको डिटेल में बता सक, बता, बता दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट, लेकिन ये शॉर्ट ट्रिक्स आप लोग ध्यान रखो कि कैथोड पे 7 नंबर वाला ही पानी लेना है और एनोड पे मुझे 21 नंबर वाला पानी लेना है। अब 21 नंबर पानी और 7 नंबर वाले पानी में फर्क क्या है जरा समझें। कैथोड पे जो पानी है वो बेसिकली रिडक्शन वाला वाटर है, वहां पे पानी का रिडक्शन हो रहा है, जबकि यहां पर जो है पानी जो आपने लिखा है बेसिकली एनोड के केस में वो ऑक्सीडेशन वाला वाटर है। दोनों का कंपैरिजन बेमानी है, पानी इज पानी, वाटर इज वाटर। आपको कैथोड केस में 7 नंबर वाला लेना है और एनोड के केस में 21 नंबर वाला लेना है। इसको इलेबोरेट करके किसी दिन बता दूंगा मैं, बट आप इतना इतना चीजें ध्यान रखो जिससे आपके सवाल आसान हो जाएंगे। कई लोग इसी का कंपैरिजन कर रहे हैं कि सर उसका तो एसआरपी कम है, एसआरपी ज्यादा है। Water is water guys, water is water. ये रिडक्शन वाले केस में है, मतलब ये है कि ये, ये जो एरो के इस तरफ आएगा राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में, जबकि ये वाला राइट हैंड साइड में जाएगा। दोनों इक्वेशन ही अलग अलग है, समझ में आ रहा है? तो यहां पर ना आप इसको इसमें कंफ्यूजन मत रखिए, अपने दिमाग में सिर्फ इतना रखिए कैथोड के केस में 7 नंबर वाला पानी लेना है और एनोड के केस में 21 नंबर वाला, दोनों कंपैरिजन नहीं करना, ठीक है। तो अब जरा ध्यान से इसको देखिए, नाउ लुक एट इट, यहां पर ये 21 नंबर पर आता है, यहां पर एजी कितने नंबर पर आता है पूरी लिस्ट में जरा चेक करके आओ, ये 19 नंबर पर आ रहा है, जबकि ये NO3 आपको कितने नंबर पर दिखाई दे रहा है, NO3 आपको 20 नंबर पर दिखाई दे रहा है। बताओ सबसे लोएस्ट किसका हुआ एसआरपी? सिल्वर का। इसका मतलब सिल्वर का ऑक्सीडेशन होगा, मतलब समझे कि सिल्वर के आयन रोड से निकल निकल के सॉल्यूशन में आएंगे। कैसे? एजी रोड से निकल के सॉल्यूशन में आ रहा है, एजी प्लस की फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है और एक इलेक्ट्रॉन बाहर छोड़ रहा है। ये लो, ये इक्वेशन लिखा गया, सबको मालूम पड़ गया। और फाइनली जरा चेक करो यहां से, अब यही एजी प्लस क्या है निकल निकल के कहां जाएंगे, कैथोड की तरफ। अब देखिए कैथोड की बात करते हैं, चलो कैथोड पे कैटायन जाएगा, तो इन दोनों में कैटायन कौन है जरा चेक करो, एजी प्लस, सबको समझ में आ गया, और साथ में पानी है। अब इसमें क्या होगा, बेसिकली रिडक्शन उसका होगा जिसका एसआरपी। अब कई लोग कहेंगे सर यहां पर इलेक्ट्रोड क्यों नहीं लिया, क्या फर्क पड़ता है, एजी तो लिख ही दिया पहले से ही, तो इसके चांसेस ज्यादा है ना एजी एज कंपेयर टू एजी। तो यहां पर बेसिकली क्या होगा, एजी प्लस और H2 से साथ में कंपैरिजन हो रहा है, यहां पर 7 नंबर वाला है ये और ये 19 नंबर वाला है। कैथोड पर रिडक्शन होता है किसका, जिसका एसआरपी हाई होता है, सही है। अब इन दोनों में हाई किसका है, 19 नंबर वाले का ज्यादा होगा एसआरपी, तो इसका रिडक्शन होगा, तो इसका मतलब एजी प्लस जो है एक इलेक्ट्रॉन लेगा और एजी में कन्वर्ट होगा। सबको समझ में आ गया। ये यहां पर फाइनली हमको प्रोडक्ट मिलने वाला है। एनोड पे कुछ नहीं मिल रहा क्योंकि एनोड से तो निकल निकल के जा रहा है, इस चीज को समझें, और सारा कहां जा रहा है, कैथोड की तरफ। तो हमें प्रोडक्ट मिल क्या रहा है, हमें एक्चुअल में प्रोडक्ट मिल रहा है सिल्वर। सबको समझ में आ गया। ऐसा सेम केस यहां है, एनोड पे कुछ होगा नहीं, एनोड पे क्या होगा, Cu जो है Cu प्लस टू की फॉर्म में निकल निकल के कहां आएगा, सॉल्यूशन के अंदर। ये लो आ गया, यहां पर Cu प्लस टू निकल निकल के आ रहा है और फाइनली यही Cu प्लस टू, अब ये तो कहां की है, कैथोड की। एनोड पे क्या होगा, Cu प्लस टू दो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा और किसमें कन्वर्ट होगा, Cu के अंदर, और ये हमारे एनोड का केस हो गया। तो हमें मालूम पड़ गया कि दोनों सेल के अंदर एक्चुअल में प्रोडक्ट क्या है, यहां भी एक ही प्रोडक्ट है, यहां भी एक ही प्रोडक्ट है, यहां पर सिल्वर है और वहां पर कॉपर है। अब हमारा फैराडे का लॉ क्या कहता है, वो बहुत सिंपल स्पेसिफाई करता है इस चीज को, जरा देखो।
अब ये तो आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे शायद। अब देखो फाइनली यहां पर वो ये कहता है कि भाई जो फर्स्ट सेल है उसमें आपको क्या मिल रहा है, जरा चेक करो, सिल्वर। सेकंड सेल में क्या मिल रहा है, कॉपर। इनके जो वेट का रेशो होगा ना, उनके इक्विवेलेंट मास के रेशो के इक्वल होगा। सिंपल सी बात कर रहे हैं, इक्विवेलेंट मास ऑफ यहां पर क्या लिखोगे, सिल्वर, और यहां पर क्या लिखोगे, इक्विवेलेंट मास ऑफ कॉपर। बस वो ये बात बोल रहा है, ये रेशो इसके इक्वल होगा, सिंपल सी बात बोल रहा है वो। अब ये कैसे आया जरा चेक करो। अब देखो अगर मैं पहले सेल की बात करूं, फर्स्ट सेल में जरा चेक करो, मुझे अगर सिर्फ वेट निकालना है, वेट ऑफ कॉपर निकालना है, चलो फर्स्ट वेट ऑफ सिल्वर, क्योंकि पहले सेल में सिल्वर लिया है, वेट ऑफ सिल्वर निकालना है तो फॉर्मूला लगाओ, कैसे निकालोगे, यहां पर किसका लिखोगे, इक्विवेलेंट मास ऑफ सिल्वर लिखोगे कि नहीं लिखोगे, ये फॉर्मूला यूज कर रहा हूं, करंट सिमिलर है, टाइम सिमिलर है, अपॉन 96500, हाँ या ना, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया तुम्हारा, सबको समझ में आ गया। सेकंड सेल की बात करो, अगर सेकंड सेल में आप वेट निकालना चाहते हो कॉपर का, तो उसके लिए क्या करोगे, इक्विवेलेंट मास ऑफ कॉपर, ये देखो ये फॉर्मूला यूज कर रहा हूं, इनटू करंट और टाइम तो दोनों जगह सेम ही है क्योंकि सीरीज में लगे हुए हैं, करंट और टाइम तो सेम होगा। साथ में क्या लिखूंगा, 96500, हाँ या ना, तो ये सेकंड इक्वेशन हो गया। अब आप क्या करो, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को डिवाइड करो, फर्स्ट डिवाइडेड बाय सेकंड। अगर आपने पहले से दूसरी इक्वेशन को डिवाइड किया तो weight of silver to the weight of copper which is equals to क्या आया, ये तो कट गया आपस में, अगर आप डिवाइड करोगे इन दोनों को, करो डिवाइड, ठीक है। तो यहां से जो करंट और टाइम सिमिलर है यहां से और ये कट गया, 96500 भी सिमिलर है, क्या बचा, that is equal mass of silver to the equivalent mass of copper, that's it. इस तरह से मैं आपसे बार बार बोल रहा था कि इनका जो भी वेट होगा उनके इक्विवेलेंट मास के, अ, जो रेशो होगा उनके इक्विवेलेंट मास के रेशो के इक्वल होगा। सो फाइनली हमने फैराडे का सेकंड लॉ भी प्रूव करके देख लिया। अब मैं आपको समराइज कर देता हूं, जो जो न्यूमेरिकल्स के लिए आपको फॉर्मूले काम देंगे उनको एक बार देख लो, ठीक है। सो वो क्या क्या है जरा चेक करो। सबसे पहले तो फैराडे के फर्स्ट लॉ से हमें पहला फॉर्मूला मिला था जो आप सबसे ज्यादा मैं इस्तेमाल करूंगा, ध्यान रखिए वो मैं इस तरफ लिख रहा हूं, ठीक है। वो था मोल्स का। वो क्या होता है, दैट इज करंट कितना फ्लो करवाया, टाइम कितना था, डिवाइड बाय 96500 और साथ में क्या लोगे आप, एन फैक्टर, दैट्स इट, और कुछ करना ही नहीं है आपको। ये पहला फॉर्मूला है जो कि हम लोग इस्तेमाल करेंगे न्यूमेरिकल्स में, ठीक है। और जब आपको मोल पता हो ना तो आप वेट निकाल सकते हो किसी का भी, that is moles into molar mass. जिसको नहीं पता मैं यहां लिख रहा हूं, सबको समझ में आ गया। इससे आप वॉल्यूम भी निकाल सकते हो एसटीपी पर, वो भी क्या होगा, moles into 22.4 litre at STP, ठीक है। ये मैं पहले बता चुका हूं, मैं समराइज करा रहा हूं। या फिर आप क्या कर सकते हो, पीवी इक्वल्स टू एनआरटी से भी वॉल्यूम निकाल सकते हो। मैं इन सबका इस्तेमाल करूंगा, सो डोंट वरी, आप टेंशन मत लो। एक फॉर्मूला तो ये हो गया। दूसरा, जब हमको यहां से पता है कि मोल्स एन फैक्टर के एंटी प्रोपोर्शनल है, तो आप सेकंड फॉर्मूला जो इस्तेमाल करेंगे ना हम लोग बार बार, वो ये होगा, that is the moles of cathode product to the moles of anode product which is equals to N factor of anode product upon N factor of cathode product. ये सेकंड फॉर्मूला मैं फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल करूंगा, इससे कैलकुलेशन इतनी आसान हो जाती है, न्यूमेरिकल निकालना बहुत ईजी है।
ठीक है, तो इसकी मैं प्रैक्टिस आपको कराऊंगा। और तीसरा, ये तो हमने कहां से जाना था, फैराडे के फर्स्ट लॉ से, हाँ या ना, ठीक है। सो फाइनली तीसरा वाला जो फॉर्मूला है वो सेकंड लॉ से आया था। सेकंड लॉ से हमें क्या मिला कि भाई जो भी आपको वेट मिलने वाला है दो सीरीज में सेल लगाने के बाद आपको जो भी वेट मिलने वाला है, weight at first cell suppose, ठीक है, फर्स्ट सेल में जो भी आपको प्रोडक्ट मिल रहा है उसका वेट और सेकंड सेल में जो भी आपको प्रोडक्ट मिल रहा है उसका वेट, उनका रेशियो किसके इक्वल होगा, उनके इक्वल मास के रेशियो के इक्वल होगा, ठीक है। और पता है ये जो फॉर्मूले एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ये चीज इसमें कन्वर्ट हो जाएगी, आप करके देख लो। इक्विवेलेंट मास का आप क्या लिखो, फॉर्मूला इक्विवेलेंट मास क्या होता है, molar mass divide by n factor, तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। ध्यान से उसको देखो, करके खुद ही देखो। तो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, फर्क सिर्फ इतना ही, एक सेल के लिए या दो सेल के लिए या दो से ज्यादा सेल के लिए, दैट्स इट। ये फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल करेंगे तो आप इन्हीं फॉर्मूला का इस्तेमाल करके सीधे आंसर निकाल सकते हैं। पहली चीज तो मैं करके दिखाऊंगा, लेकिन अभी मैं क्या करते हैं, हम लोग थोड़े बहुत डाउट ले लेते हैं कमेंट सेक्शन वाले। मैंने दो तीन कमेंट सेक्शन के डाउट देखे, अभी भी लोगों को इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का यूज करने में थोड़ी प्रॉब्लम है। पहली चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं, कोई भी कॉन्सेप्ट है ना साइंस में कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट हर क्वेश्चन को सोल्व नहीं करता है, ये अपने दिमाग में डाल लो। सो, चलिए गाइस, अब मैं आपके कमेंट सेक्शन के थोड़े से डाउट ले लेता हूं। कुछ लोगों को अभी भी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को यूज करने में प्रॉब्लम थी। मैं एक बात आपको क्लियर कर देता हूं, देखो जरूरी नहीं है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज आपके हर सवाल का जवाब दे दे, वहां पर कुछ ना कुछ एक्सेप्शन होते ही हैं। जो सवाल आपके जिसके जवाब इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से नहीं बन पा रहे, इसका मतलब एक्सेप्शन केस है। एक एक्सेप्शन केस तो मैंने आपको बताया था, आप लोग याद करो जब मैंने लिखा था कि NaCl aqueous solution है, आप लोगों को पता है, और कॉन्सेंट्रेटेड लिया था मैंने NaCl, यानी कि समंदर का पानी लिया था। उस केस में आपके एनोड की तरफ मिलना चाहिए था ऑक्सीजन, लेकिन क्या मिल रहा था आपको, क्लोरीन गैस। क्या ये एक्सेप्शन नहीं था? क्या ये फॉलो कर रहा है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को? नहीं कर रहा। सो गाइस एक्सेप्शन हर जगह होते हैं। अब एक बच्चे ने तीन तीन बार यही डाउट लिख दिया। क्या लिखा उसने? उसने कमेंट सेक्शन में लिखा सर AgNO3 वाला जो एक्वस सॉल्यूशन वाला और ये जो प्लेटिनम का इलेक्ट्रोड अगर हम यहां पे लगा दें तो ये आपकी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से सॉल्व ही नहीं हो रहा। अरे बच्चे पूरा सब पूरा वीडियो देखा करो, इसीलिए बोलता हूं सॉल्व नहीं हो रहा, इसका मतलब कुछ ना कुछ एक्सेप्शन होगा। और आपको एक बात मैं क्लियर कर देता हूं, देखो जब तक कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन नहीं लोगे, NO3 minus, SO4 minus two और Cl minus का कुछ नहीं होता है, ये सॉल्यूशन में ही पड़े रहते हैं। इस चीज को मगअप करो। आपको मैं एक केस तो बता ही, बता ही चुका हूं, यहां पर Cl माइनस, यहां पर आपको क्लोरीन क्यों मिला? क्योंकि आपने यहां पर NaCl का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा था, एक रीजन तो यह बताया था। दूसरा, ऑक्सीजन इतना आसान नहीं है ऑक्सीजन का बनना, तो मैंने रीजन आपको स्पेसिफाई किए थे, उसका एक एक्सेप्शन केस तो मैंने आपको बता दिया। एक एक्सेप्शन केस इसका भी था SO4 minus two का, याद करो इसका एक्सेप्शन केस भी मैंने आपको बताया था। कौन सा? जब आप H2SO4 के अंदर H2SO4 का क्या करते हो, एक्वस H2SO4 का प्लेटिनम इलेक्ट्रोड पे आप क्या कराते हो, इलेक्ट्रोलिसिस। और उस केस में अगर आपने करंट का डेंसिटी हाई रखा, करंट का डेंसिटी ठीक है, हाई रखा, मैंने आपको करने को भी कहा था, अगर आपने करंट का डेंसिटी हाई रखा तो आपका ये जो चीज है जो कभी कभी भी जाके क्या नहीं होती, ऑक्सीडाइज नहीं होती, वो भी ऑक्सीडाइज हो जाएगी। आप लोगों को मैं जवाब दे देता हूं, कई लोगों ने इस पे भी सवाल पूछा था। तो S O four minus two current की डेंसिटी अगर ज्यादा रखते हो तो उस केस में वो कन्वर्ट हो जाती है S two O eight minus two के अंदर और दो इलेक्ट्रॉन छोड़ती है, इसका भी ऑक्सीडेशन हो जाता है और इसको हम लोग मार्शल्स एसिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Marshall's acid. तो बच्चों एक्सेप्शन कहां नहीं होते, हर जगह पे होते हैं। अगर यहां जवाब नहीं मिल पा रहा तो यहां पर भी एक्सेप्शन होगा। आपको मैं यहां पर क्लियर कर देता हूं, NO3 का नहीं होने वाला, यहां पर पानी का होने वाला है। तो बस जहां पर आपको जवाब नहीं मिल पा रहा आप समझ लीजिए वहां पर कोई ना कोई एक्सेप्शन है, और एक्सेप्शन के ज्यादा नहीं होते हैं, 10% होते हैं बस, और कुछ नहीं होता है। और उनको आपको क्या करना है, प्रैक्टिस। मैसेज करने से क्या होगा, और उसने मैसेज बड़े अजीब तरीके से किया तो मुझे जवाब देना पड़ गया। बच्चों आप ध्यान रखो, वीडियो को पूरा देखो, और मैं आपको बताता भी हूं एक्सेप्शन केस है, और एक्सेप्शन केस हर थ्योरी में होते हैं। साइंस में ऐसा कोई थ्योरी ही नहीं है जिसमें एक्सेप्शन ना हो। तो अगर एक्सेप्शन है तो उसको मगअप करने की कोशिश करो, दैट्स इट. अब एक और कमेंट सेक्शन में डाउट था पानी को लेके, ठीक है। पानी की एंट्री मैंने दो बार लिखी थी, एक बार वाटर था 7 नंबर पे और एक बार वाटर था 21 नंबर, 21 नंबर पर, याद है सब लोगों को। देखिए कई लोग कहते हैं कि सर, अब इन्हीं का कंपैरिजन करना चालू कर दिया। कई लोग कहते हैं कि सर इसका एसआरपी ज्यादा तो इसका रिडक्शन क्यों नहीं हो रहा। अरे बच्चों ये जो पानी यहां पे लिखा है ये आपको किस केस में लेना है, 21 नंबर वाला पानी एनोड के केस में लेना है। सबसे पहले तो आप डिसाइड खुद से ही कर लेते हो एनोड लिखते ही कि यहां पर कौन जाके ऑक्सीडाइज होगा। डिसाइड करने के बाद आप एसआरपी की कंपैरिजन करते हो। उसमें कहां लिखते हैं हम लोग ये वाटर, कहां से कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं। इसीलिए कहता हूं कि आप वीडियो को पूरा देखो, आधा अधूरा देखोगे तो कभी समझ में नहीं आएगा। तो वीडियो को पूरा देखना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। आप कभी क-, बहुत बार ऐसा होगा बच्चों कि कोई कॉन्सेप्ट है इंस्टेंटली समझ में नहीं आता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप चोक हो जाओ, ठीक है। तो आप रुको मत, आप आगे बढ़ो, मूव ऑन, कोई फर्क नहीं पड़ता, आगे आपको अपने आप समझ में आ जाएगा धीरे धीरे जैसे आप क्वेश्चंस करेंगे। तो यहां पर कंपैरिजन की बात है ही नहीं, इसको मगअप करने की कोशिश करो। आप यहां पर अपना एक सिंपल सा फंडा बना लो, जब भी आप कैथोड की बात करोगे तो आपको सिर्फ 7 नंबर वाटर के बारे में सोचना है, ठीक है। इसका जवाब बड़ा आसान है वैसे, क्योंकि यहां पर यह वाटर रिडक्शन वाला है। रिडक्शन वाले का मतलब क्या है, यहां पर एक्चुअल में पानी का रिडक्शन हो रहा है। जरा समझो इस चीज को। वाटर रिड्यूस होकर आपको क्या दे रहा है, वाटर रिड्यूस होके 2 इलेक्ट्रॉन को गेन करके हाइड्रोजन गैस को दे रहा है, प्लस साथ में यहां से दो OH माइनस बाहर निकल रहे हैं। दिखाई दे रहा है सबको? ये इक्वेशन मैंने पहले लिखवाया था बाय द वे. लेकिन यहां पर ऑक्सीडेशन वाला वाटर है, ऑक्सीडेशन वाले का वाटर का मतलब समझो, यहां पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, जरा चेक करो कैसे। H2O यहां पर 2 लगे हुए हैं और यहां पर ऑक्सीजन गैस बाहर निकल रहा था, 4 इलेक्ट्रॉन, यहां पर मैंने 4H प्लस लिखे थे।
यहां पर ऑक्सीडेशन वाला है। आप सीरीज किसकी बना रहे हो? SRP, that is standard reduction potential. तो बेसिकली यहां पर जब आप एसआरपी के केस में लिखोगे तो इसको अपोजिट लिखोगे, उल्टा। तो एक्चुअल में कुछ यूं है, अगर सीरीज में देखोगे तो वो यूं है, ऑक्सीजन जो है बेसिकली चार इलेक्ट्रॉन गेन करके और चार एच प्लस लेके दो वाटर के मॉलिक्यूल बना रही है, ये एक्चुअल में लिखा जाता है। अब मैं आपको ये समझा तो दूं लेकिन आपको अभी समझ में नहीं आएगा। एक्चुअल में ये है एसआरपी की लिस्ट के अंदर ये इक्वेशन है, तो 21 नंबर पे ऑक्सीजन लिखी हुई है, इसीलिए बोला मैंने ऑक्सीजन का रिडक्शन हो रहा है, लेकिन यहां पानी का तो ऑक्सीडेशन हो रहा है ना। यहां से यूं जाओगे तो रिडक्शन है, वापस आ जाओ तो ऑक्सीडेशन है, तो इसका और उसका कंपैरिजन बनता ही नहीं है। इस चीज को समझें। यहां पर जरूर पानी का रिडक्शन हो रहा है, लेकिन पानी का यहां पर रिडक्शन नहीं हो रहा है, यहां पानी का ऑक्सीडेशन हो रहा है। इस तरफ जाओगे तो रिडक्शन, लेकिन उल्टा होगे तो ऑक्सीडेशन, क्योंकि यहां पर जाने पर इलेक्ट्रॉन गेन हो रहे हैं। और ये इक्वेशन लिखी हुई है आपकी एसआरपी के अंदर, लेकिन मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताई क्योंकि उससे सवाल सोल्व हो जाता है, इसीलिए। यहां पर पानी की दो बार एंट्री का रीजन है कुछ, एक में रिडक्शन वाला वाटर है, एक में ऑक्सीडेशन वाला वाटर है, दोनों का कंपैरिजन बेमानी है, हो ही नहीं सकता। बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं कि यहां पर सर दो पानी आपने लिखे हैं, कंपैरिजन किए जा रहे हैं, इसका कॉन्सेप्ट एकदम क्रिस्टल क्लियर दिमाग में डाल लो। अगर आपको पीएचडी नहीं करनी है ना, सिंपल सी चीज दिमाग में डाल लो, कैथोड केस में सात नंबर वाला पानी लेना है और एनोड के केस में आपको इक्कीस नंबर वाला पानी लेना, और कुछ नहीं है बच्चों। समझाने को मैं आंसर कर दूंगा, लेकिन क्वेश्चन पे ध्यान दो और धीरे धीरे आप जब देखोगे ना अपने आप आपको समझ में आने लगेगा। और एक्चुअल में ये इक्वेशंस हैं जो मैं आपको यहां पर क्या कर रहा हूं, एक्सप्लेन कर रहा हूं। सबको समझ में आ गया? तो ये छोटे छोटे डाउट थे जो मुझे आपके क्लियर करने जरूरी थे। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। और अब अगले लेक्चर से हम लोग क्या करने वाले हैं, न्यूमेरिकल्स। उसके पहले तक आप एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, फैराडे का फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ सब आप ध्यान से देख लो, और साथ ही साथ क्या करो, होमवर्क दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको जरूर करो गाइस। और स्पेशली इन वीडियोस को उन बच्चों को शेयर करो जो कि कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको बताओ कि हम इस तरह से घर पे भी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं guys, till then thank you so much, thanks a lot.